एक मामी अपने भांजी को घर से भगाकर उससे शादी कर लेती है।
नहीं ये मुझे छोड़ेंगे नहीं हम इसे छोड़ेंगे। क्योंकि हम लोग कसम खाए हैं कि नहीं छोड़ेंगे। नहीं ना छोड़िएगा जी।
नहीं, जिंदगी भर।
मामी और भांजी का जो रिश्ता होता है, आप सभी जानते हैं कि कितना प्यारा रिश्ता होता है। इस रिश्ते की लाज कहीं ना कहीं इस मामी और भांजी ने नहीं रखी और समाज पर एक धब्बा, एक गंदा असर छोड़ने की कोशिश की है। यह
यहाँ आकर शादी कर लिए दोनों हमके। मैं भगनी है, मैं हम उसके मामी है।
शादी के लिए हम हम लोग जीने मरने का कसमें खाए हैं। हम एक दूसरे को सात जन्म तक साथ देंगे, नहीं छोड़ेंगे।
मतलब आप सोच सकते हैं कि ये कैसी महिलाएं हैं, किस हद तक गिर गई हैं, ये आप सोचिए। और इनके बारे में आपका क्या कहना, कमेंट में आप ये जाकर बताइएगा जरूर।
ना पक्ष ना विपक्ष, सिर्फ सच।
बिहार के गोपालगंज से सामने आया अनोखी शादी। मामी और भांजी ने किया एक दूसरे से शादी। मामी और भांजी के बीच जो रिश्ता था नहीं रखी उसकी लाज। आपको बता दें कि बिहार के गोपालगंज से एक अनोखी अजीबो-गरीब शादी देखने को मिल रही है, जिसको देखकर सुनकर लोग निंदा कर रहे हैं। जी हाँ, आप सभी जानते हैं कि हमारे समाज में आए दिन किस तरीके से लोग कभी प्यार करने के चक्कर में घर से भाग जाते हैं, तो कभी अपने परिवार को छोड़ देते हैं, तो कभी क्या कुछ नहीं कर देते हैं। इसी बीच बिहार से एक ऐसी शादी का वीडियो सामने आया है जो सोशल मीडिया पर वायरल तो हो ही रहा है, साथ ही लोग यह भी कह रहे हैं कि क्या हमारे समाज में अब यही सब देखने और सुनने को रह गया है। जरा आप सोचिए कि एक मामी अपने भांजी को घर से भगाकर उससे शादी कर लेती है और ये मामला गोपालगंज का बताया जा रहा है। इस वीडियो को देखकर सब लोग अपनी अलग-अलग प्रतिक्रियाएं देने पर मजबूर हो गए हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं मामी और भांजी का जो रिश्ता होता है, आप सभी जानते हैं कि कितना प्यारा रिश्ता होता है। इस रिश्ते की लाज कहीं ना कहीं इस मामी और भांजी ने नहीं रखी और समाज पर एक धब्बा, एक गंदा असर छोड़ने की कोशिश की है। यह वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी ही तेजी से वायरल हो रहा है। दोनों घर से भाग जाती हैं। मामी का नाम शोभा कुमारी, भांजी का नाम सुमन कुमारी बताया जा रहा है। दोनों घर से भागती हैं, मंदिर में जाकर शादी रचाती हैं। और जरा सोचिए कि सबसे शर्मिंदगी की बात, मामी भांजी शादी करने के बाद बड़ी ही बेइज्जती के साथ और बड़ी ही, आप एक तरह से कह सकते हैं कि उनको किसी भी तरह का कोई शर्म नहीं है, मीडिया में आकर बाइट देती हैं कि हमारा तीन साल से प्रेम प्रसंग चल रहा था और हमने घर से भागकर शादी कर ली। मतलब आप सोच सकते हैं कि ये कैसी महिलाएं हैं, किस हद तक गिर गई हैं, ये आप सोचिए। और इनके बारे में आपका क्या कहना, कमेंट में आप ये जाकर बताइएगा जरूर। वहीं इस शादी को देखकर लोग अलग-अलग राय इसलिए भी दे रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं ये शादी बिल्कुल गलत है और इन दोनों को लेकर के हमें लगता है कि कोई ना कोई एक्शन तो ज़रूर होना चाहिए, या फिर हम इसकी मांग नहीं भी कर सकते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं ये एक पर्सनल लाइफ हो जाती है। फिर भी आप सोचिए कि हमारे समाज में ऐसे ऐसे लोग बैठे हैं जो अपना परिवार ना चलाकर, अपने बच्चों पर ध्यान ना देकर ऐसी ऐसी घटिया हरकतें कर जाते हैं। वहीं आपको बता दें कि दोनों बड़ी ही बेशर्मी के साथ लाल जोड़े में जाते हैं, एक दूसरे को सिंदूर लगाती हैं, सात फेरे लेती हैं अग्नि को साक्षी मानकर और कहती हैं कि हम साथ जीने मरने की कस्में खा रहे हैं, हम एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ेंगे। वहीं जब से यह शादी चर्चा का विषय बनी और जब ये दोनों शादी कर रही थी मंदिर में, आसपास के लोगों को पता चला तो वहां पे भीड़ इकट्ठा हो गई। भीड़ इकट्ठा भी क्यों ना हो, क्योंकि हमारे समाज में तो ऐसा आए दिन मुझे लगता है कि कभी-कभी देखने को मिलता है और ऐसे बदतमीज और निहायती घटिया औरतें हमें कभी-कभी देखने को मिल जाती हैं। तो वहां पे भीड़ इकट्ठा हुई, लोग इनकी शादी को देखकर हैरान हैं और लोग सोचने पे मजबूर हैं कि क्या आज के समय में भी इतने पढ़े लिखे होने के बाद भी हमारे समाज में ऐसे लोग हैं। मतलब आप सोचिए कि इस शादी को लेकर आपके दिमाग में क्या थॉट आ रहा है। और सबसे हैरानी आपको तब हो जाएगी जब हम आपको ये बता देंगे कि जो मामी शोभा कुमारी हैं उनके बच्चे भी हैं। सोचिए, बच्चे रहने के बाद, पति होने के बाद अपनी भांजी से ही अफेयर चला लेती हैं और कहीं ना कहीं एक शक सा हो रहा है कि आखिर ये सब कैसे, और ये मामला ही ऐसा है, एक अनोखी शादी ही ऐसी है कि लोग सोचने पर मजबूर हैं कि कैसे ऐसा कैसे कोई कर सकता है। तो इसके बारे में हमें जितनी जानकारी मिली हमने आपको बताने की कोशिश की। फिलहाल हमारा चैनल इस बात की पुष्टि नहीं करता है कि इस मामले में कितनी सच्चाई है, लेकिन इस मामले को सुनकर आपके दिमाग में एक सवाल जरूर आएगा कि मामी और भांजी का रिश्ता क्या इतना गिर जाता है? क्या आने वाले समय में इससे भी ज़्यादा गिर जाएगा? फिलहाल इस वीडियो को देखकर, इस मामले को जानकर, ऐसी घटिया शादी को जानकर आपका क्या कहना है, आप जाके कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जय हिंद।